हेलो स्टूडेंट्स, हम कर रहे थे Kautilya. लास्ट सेशन में हमने जो Kautilya की मंडला नीति है वो की, एंड आज हम इस सेशन में कंपैरिजन करेंगे बिटवीन Kautilya and Machiavelli. जो वेस्टर्न फिलोसफर Machiavelli है इसके साथ हमेशा ही Kautilya को कंपेयर किया जाता है। तो आज हम इन दोनों में सिमिलैरिटीज एंड डिसिमिलैरिटीज निकालेंगे। तो पहले देखते हैं बेसिक इंफॉर्मेशन ऑफ चाणक्य और Kautilya. जो Kautilya हैं वो Ancient Indian फिलोसफर हैं, वो statesman, teacher, royal adviser, economics, jurist हैं। तो वो मल्टी डायमेंशनल पर्सनैलिटी थे। Kautilya ने हर एक एस्पेक्ट में अपनी नॉलेज को डिफाइन किया है। जो Kautilya की अर्थशास्त्र बुक है इसमें हर एक एस्पेक्ट को डिफाइन किया गया है। एक राजा की ड्यूटीज क्या होनी चाहिए, एक स्टेट के फंक्शंस क्या होनी चाहिए, उसकी फॉरेन पॉलिसी कैसी होनी चाहिए, वो टाइम क्या डिप्लोमेसी उसको अडॉप्ट करनी चाहिए। तो हर एक एस्पेक्ट को Kautilya ने बहुत अच्छे से डिफाइन किया है। तो Kautilya बहुत ही ज्यादा मल्टी पर्सनैलिटी तक्षशिला यूनिवर्सिटी है, इसके बहुत ही फेमस आचार्य एक टीचर थे। तो इनका जन्म होता है 375 बीसी, तो वो बिफोर सेंचुरी ईरा के बॉर्न हैं एंड उन्होंने जो भी काम किया वो एशियन टाइम का किया है, इसीलिए हम एशियन इंडियन फिलोसफर कहते हैं। तो उनका जो मेजर वर्क है वो है अर्थशास्त्र। तो अर्थशास्त्र आज भी बहुत ही ज्यादा पढ़ी जाती है, अर्थशास्त्र के ऊपर स्टडी की जाती है। Kautilya के ऊपर बहुत से लोग हैं पीएचडी भी कर रहे हैं। तो Kautilya मल्टी डायमेंशनल पर्सनैलिटी माने जाते हैं। एंड निकोलो Machiavelli वो कौन थे? तो जे एक इटालियन डिप्लोमेट थे, ऑथर, फिलोसफर थे एंड हिस्टोरियन थे, who lived during the Renaissance. जो रेनेसांस का पीरियड था यूरोप में आया था फोर्टीन फिफ्टीन सेंचुरी में, उस टाइम Machiavelli का जन्म हुआ था। तो ये बोर्न होते हैं 1469 एडी में इन फ्लोरेंस इटली में। तो इनका मेजर वर्क है दी प्रिंस। तो वेस्टर्न कंट्रीज हैं Machiavelli को बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस देती हैं। इंडिया में Kautilya को बहुत इंपॉर्टेंस दी जाती है। लेकिन Kautilya का जो वर्क है, हमारे एशियन लिटरेचर की एक ही प्रॉब्लम है कि इसका वर्क लॉस्ट हो गया था। इसको 1905 में फाउंड किया जाता है। तो इस तरह जो Kautilya का वर्क है इसको हमने रिसेंटली 30-40 ईयर से ही इंपॉर्टेंस देनी स्टार्ट की है। लेकिन Machiavelli जब 1469 में बोर्न होते हैं 1516 17 में दी प्रिंस लिखती हैं, लेकिन इनको अपनी लाइफ टाइम में कभी भी इन्होंने बुक पब्लिश नहीं की। इसकी डेथ के बाद 1532 में दी प्रिंस को पब्लिश किया जाता है और इसमें भी डिप्लोमेसी, कूटनीति है वो डिफाइन की जाती है कि एक प्रिंस को कैसा होना चाहिए। Kautilya को हर टाइम यही कहा जाता है कि ये इंडिया के Machiavelli हैं, लेकिन जब आप इनकी सिमिलैरिटीज एंड डिसिमिलैरिटीज करोगे तो आपको लगेगा कि Machiavelli को हम Kautilya से कंपेयर नहीं कर सकते हैं। Kautilya की सोच, उसका वर्क Machiavelli से कहीं ज्यादा बड़ा है। तो इस तरह Kautilya को Machiavelli के साथ कंपेयर करना चाणक्य की Kautilya की इंसल्ट मानी जाती है। लेकिन इसमें कुछ सिमिलैरिटीज भी हैं, डिसिमिलैरिटीज भी हैं। सिमिलैरिटीज क्या है? Similarities between Kautilya and Machiavelli, दोनों ने अपने व्यू एक्सप्रेस किए हैं रिगार्डिंग स्टेट। एक स्टेट कैसी होनी चाहिए, स्टेट में किंग है, हेरिडेटरी मोनार्की को फेवर करते हैं। तो जो Kautilya है वो यही कहते हैं हेरिडेटरी मोनार्की सबसे अच्छी होती है एंड Machiavelli भी स्टेट में मोनार्की को ही फेवर करते हैं। तो स्टेट कैसी होनी चाहिए एंड इसके बाद स्टेट के एक्सपेंशन करना सबसे इंपॉर्टेंट होता है। तो इन्होंने दोनों ने Kautilya and Machiavelli ने जब अर्थशास्त्र एंड दी प्रिंस लिखी है, इन्होंने डिडक्टिव मेथड है इस टेक्निक को यूज किया है, क्योंकि जो इनसे पहले राइटिंग थी उनको कंपाइल किया है। जब आप अर्थशास्त्र पढ़ते हो इसमें माय मास्टर सेड ये वर्ड डिफाइन किए जाते हैं। माय मास्टर मीन्स चाणक्य के गुरु, उनसे पहले जो कुछ भी डिफाइन किया गया है उसको अर्थशास्त्र में कंपाइल किया गया है। So they adoptive deductive method by drawing a lot from their predecessor, जिनसे पहले लिखा गया था उनसे ही इन्होंने कंक्लूड कर कर अपने व्यू को एक्सप्रेस कर दिया है। एंड इन्होंने दोनों ने कहा है एक स्टेट को कंसोलिडेट होना चाहिए और अपने एम्पायर को एक्सपेंड करते रहना चाहिए। टेरिटरी को एक्सपेंशन करने बहुत जरूरी है और इसके लिए फोर्स एंड फ्रॉड दोनों को यूज किया जा सकता है, क्योंकि Kautilya भी यही मानते थे कि किसी भी राजा को स्टेबल स्टेट में नहीं रहना चाहिए। अगर वो स्टेबल हो जाएगा तो जो उसके एनिमी है वो उस पर अटैक कर देंगे। जैसे हमने मंडला थ्योरी की थी, मंडल थ्योरी में भी क्या डिफाइन किया गया था कि एक किंग है, किंग की जो नेबरिंग कंट्री है, नेबरिंग कंट्री क्या होती है, उसकी एनिमी होती है, तो उसको अपने सामर्थ्य के अकॉर्डिंग अपने International Relations है वो डेवलप करने हैं एंड अपने स्टेट को, अपने सब्जेक्ट को प्रोस्पर बनाने के लिए एक्सपेंड करना जरूरी होता है। तो consolidation and expansion of empire ये दोनों ही कहते हैं और इसके लिए फोर्स दंड है, दंड को यूज किया जा सकता है। Next is discuss the ethic free politics.
दोनों ने एथिक फ्री पॉलिटिक्स को डिफाइन किया है, लेकिन kautilya ने जो एथिक फ्री पॉलिटिक्स को डिफाइन किया है वो सिर्फ डिप्लोमेसी के टाइम, वॉर टाइम जब नेसेसरी हो तभी डिफाइन किया है। लेकिन जो Machiavelli है, Machiavelli तो हर टाइम ही ये कहता है कि एथिक एंड पॉलिटिक्स इन दोनों का कोई रोल नहीं है। Kautilya तो ये कहते हैं कि एक किंग को अपनी पर्सनल लाइफ में मोरालिटी, धर्म के अकॉर्डिंग ही वर्क करना चाहिए। बोथ वर प्रैग्मेटिस्ट, दोनों ही रियलिस्टिक थे, इन्होंने रियल व्यू दिए हैं। And last one is they give clues and suggestions to the king to emerge as successful administration. जो kautilya है, kautilya ने चंद्रगुप्त मौर्य को क्लू देने के लिए, सुजेशन देने के लिए उसको किस कंडीशन में कैसे काम करना चाहिए, अर्थशास्त्र लिखी है। एंड जो Machiavelli ने दी प्रिंस बुक लिखी है, इस प्रिंस बुक में भी प्रिंस को गाइडलाइंस दी हैं कि एक प्रिंस का कंडक्ट कैसा होना चाहिए, तो एक सक्सेसफुल एडमिनिस्ट्रेशन बनने के लिए क्या-क्या क्लूज एंड क्या-क्या सुजेशंस हैं वो इन दोनों ने डिफाइन किए हैं। तो ये होगी similarities between Kautilya and Machiavelli. After that हम करते हैं dissimilarities between Kautilya and Machiavelli. इन दोनों में फिर भी बहुत ज्यादा डिफरेंस है। वो डिफरेंस कैसे है? First one is basis, then Kautilya and here Machiavelli. हम इनके व्यू करेंगे डिफरेंट डिफरेंट। फाउंडर, किस बेस पर हम डिफरेंस ले रहे हैं? फाउंडर जो kautilya है, Kautilya is the architect of ancient Indian political thought. पूरे इंडिया में सबसे इंपॉर्टेंट पॉलिटिकल थॉट किसकी है? Kautilya की है। एंड Machiavelli किसके फाउंडर है? He is the founder of modern political thought of Europe. European country की मॉडर्न पॉलिटिकल थॉट है, इसको रिप्रेजेंट करते हैं। Machiavelli को मॉडर्न political science का फादर माना जाता है, लेकिन kautilya को तो political science का ही फादर माना जाता है। Next is character of the king. King का करेक्टर कैसा होना चाहिए? Kautilya डिफाइन करते हैं किंग का जो करेक्टर है हाई स्टैंडर्ड का होना चाहिए, वो मोरालिटी एंड एथिक्स के ऊपर बेस्ड होना चाहिए। Kautilya यही कहते हैं क्योंकि उसकी पर्सनल लाइफ है, अगर पर्सनल लाइफ मोरालिटी एथिक्स के ऊपर बेस्ड नहीं होगी तो लोग उसको लाइक नहीं करेंगे। तो राजा ऐसा होना चाहिए जिसको उसके सब्जेक्ट्स, सब्जेक्ट्स मीन्स वहां के लोग हैं वो प्यार करते हो, उनको ब्लेस करते हो, ऐसे राजा का करेक्टर होना चाहिए। लेकिन Machiavelli क्या कहते हैं? It is better for a prince to be feared than loved. Meaning prince को हमेशा लोगों को डराना चाहिए, उसके लिए प्यार नाम की कोई चीज ही नहीं है। तो इस तरह जो Machiavelli है, Machiavelli हमेशा जो एक प्रिंस है, प्रिंस की कौन सा फेस दिखाते हैं? डरावना। लेकिन ये कहते हैं कि एक राजा है, उसको हमेशा ही मोरालिटी के ऊपर बेस्ड होना चाहिए जिससे लोग उसको लाइक करते हो। Next is on ethics. Ethics के ऊपर क्या व्यू है? दोनों ही चाहते हैं पॉलिटिक्स हो वो एथिक्स से फ्री होनी चाहिए, लेकिन फिर भी एक फर्क है। वो क्या है? ही Kautilya said forgo ethics only in interest of the state. अगर स्टेट के इंटरेस्ट के लिए हो तभी एथिक को हम छोड़ सकते हैं। अगर पर्सनल लाइफ की बात करते हो, अपने पर्सनल इंटरेस्ट के लिए आप एथिक्स से फ्री नहीं हो सकते हो। Forgo ethics only in the interest of the state. State के इंटरेस्ट ही सबसे प्राइम होते हैं। लेकिन Machiavelli क्या कहते हैं? Totally advocated separation with morality. कहते किंग और मोरालिटी दोनों का कोई रिलेशनशिप ही नहीं है। उसकी पर्सनल लाइफ है या फिर उसकी पॉलिटिक्स है, इनमें कोई भी डिफरेंस नहीं है। किंग और मोरालिटी का, एथिक्स का कोई रिलेशनशिप नहीं हो सकता है। लॉ के रिगार्डिंग तो Kautilya कहते हैं law is above the king, law सबसे सुप्रीम है, लॉ धर्म के अकॉर्डिंग होने चाहिए, राइटियसनेस के अकॉर्डिंग होनी चाहिए। अगर एक राजा लॉ के अकॉर्डिंग वर्क करेगा तभी उसकी प्रजा है वो भी लॉ के अकॉर्डिंग ही काम करेगी। लेकिन Machiavelli क्या कहते हैं? King is above everything, king सबसे बड़ा है। अगर लॉ है, लॉ को भी कोई इंपॉर्टेंस नहीं दे रहे हैं। अगर किंग जो कह रहा है वो ही लॉ होते हैं। लेकिन इन दोनों के सोच में कितना डिफरेंस है। Kautilya एक अच्छा प्रोस्पर किंगडम बनाना चाहते हैं, लेकिन Machiavelli है जो हमेशा ही डिप्लोमेसी के अकॉर्डिंग एक राजा को आगे बढ़ने की सलाह देते हैं। Next is functions of the state. State के क्या फंक्शन होने चाहिए? Kautilya कहते हैं वेलफेयर ऑफ द सब्जेक्ट्स, लोगों का वेलफेयर करना सबसे इंपॉर्टेंट है। इसके लिए वहां के वुमन हैं, चिल्ड्रन हैं, इनको प्रोटेक्ट करना चाहिए। एग्रीकल्चर सेक्टर है, इसको प्रोटेक्ट करना चाहिए। टैक्सेशन पॉलिसी है, बहुत ही रीजनेबल होनी चाहिए। लेकिन जो Machiavelli हैं, अदर एस्पेक्ट्स हैं, इनको इग्नोर करते हैं। वो कहते हैं प्रिंस को इनसे कोई भी रिलेशन नहीं है, उसका रिलेशन किसके साथ है? ओनली पावर पॉलिटिक्स का। Machiavelli तो ये कहते हैं ह्यूमन बाय नेचर सेल्फिश होते हैं, लेकिन Kautilya ये बात नहीं मानते हैं। एंड नेक्स्ट इज डिप्लोमेसी। तो जो Kautilya है, Kautilya ने डिप्लोमेसी की फोर इंस्ट्रूमेंट्स बताए हैं, साम दाम दंड भेद, जिसके अकॉर्डिंग एक राजा को काम करना चाहिए। लेकिन Machiavelli ने कहा है एनी मूव, कोई भी मूव चल सकता है एक राजा which protects the interest of the state. एक स्टेट के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए, इवन कि एक राजा के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए भी वो कोई भी मूव चल सकता है, इसमें कोई भी डिफरेंस नहीं है। तो इनके डिप्लोमेसी में भी बहुत डिफरेंस है, जो जे डिफाइन करते हैं कि जो Kautilya है, Kautilya की नॉलेज Machiavelli से कहीं ज्यादा बड़ी थी। Next is core idea in the work. जो अर्थशास्त्र एंड प्रिंस बुक है, इसमें क्या डिफरेंस है, इनका बेसिक स्टडी का स्ट्रक्चर क्या है। तो आर्ट ऑफ गवर्नमेंट कैसे रूल करना चाहिए, सुपरिटेंडेंट है इसकी क्या ड्यूटीज होनी चाहिए, हर एक को बहुत अच्छे से डिफाइन किया है। काउंसिल ऑफ मिनिस्टर है इसको अपॉइंट करना, देन किंग की ड्यूटीज क्या है, स्पाई सिस्टम, डिप्लोमेसी, हर एक चीज को डिफाइन किया, एडमिनिस्ट्रेशन कैसे रन होगा, पॉलिटिक्स, डिप्लोमेसी, इवन की Economi को भी डिफाइन किया है, अच्छी टैक्सेशन पॉलिसी कैसी होनी चाहिए, फॉरेन रिलेशंस कैसे होने चाहिए, वो टाइम कौन सी स्ट्रैटेजी अपनानी चाहिए, इन सबको kautilya ने अर्थशास्त्र में बहुत अच्छे से डिफाइन किया है। लेकिन Machiavelli है उसने गाइडलाइंस दी हैं to be an powerful prince, एक पावरफुल प्रिंस कैसे बना जा सकता है, art of capturing power and retaining power, power को कैसे कैप्चर करना है और अपने पास रिटेन कर कर रखना है, यही डिफाइन किया है। तो मीनिंग जो पावर पॉलिटिक्स के अराउंड रिवॉल्व कर रही है, लेकिन kautilya की जो वर्क है वो हर एक एस्पेक्ट को डील करता है, लोगों के वेलफेयर के साथ भी डील करता है। तो स्कोप जो kautilya है, kautilya के अर्थशास्त्र का बहुत ही ज्यादा वाइडर स्कोप है। तो इसमें जो कुछ डिफाइन किया गया है इसको हम आज मानने स्टार्ट कर चुके हैं, इसके ऊपर पीएचडी स्टार्ट हो चुकी है। लेकिन जो Machiavelli है इसका स्कोप है बहुत कम है। एक प्रिंस को सिर्फ एंड सिर्फ पावर पॉलिटिक्स को अटेन कैसे करना है वो ही डिफाइन किया गया है। इसके लिए वो चाहे कितनी मर्जी फ्रॉड करे, इसको उसने सही प्रूफ कर कर दिया है। And last one is importance, जो kautilya है इसकी वर्ल्ड वाइड स्टडी की जा रही है और इसकी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस है। हर एस्पेक्ट में kautilya को डिफाइन किया गया है, जिसकी क्रिटिसिज्म भी हमारे पास अवेलेबल ही नहीं है, किसी ने इसको क्रिटिसाइज किया हो। लेकिन Machiavelli है, Machiavelli को वेस्टर्न कंट्रीज हैं वो ही फॉलो करती हैं एंड इसके बहुत से ऑथर हैं जो क्रिटिसाइज भी करते हैं। तो इस तरह kautilya and Machiavelli को जब हम कंपेयर करते हैं, इसमें यही फाइंड आउट करते हैं कि जो चाणक्य नीति थी वो सबसे बेस्ट मानी जा सकती है, जिसको फोर्टीन्थ सेंचुरी बीसी में लिखा गया था। लेकिन जो Machiavelli है इसने अपने व्यू सिक्सटीन सेंचुरी में दिए थे। तो कितना डिफरेंस हो जाता है इन दोनों के वर्क में। लेकिन जो टाइम पहले हमने डिफाइन किया है Ancient Indian Political Thought, Kautilya के व्यू इतने साल पहले देकर भी उसने हर एक एस्पेक्ट को डिफाइन कर दिया। जो रिसेंट में वर्क हुआ है उसमें इतनी डिप्लोमेसी है, उसमें सिर्फ वॉर है, पॉलिटिक्स को ही डिफाइन किया है, अदर एस्पेक्ट्स है इग्नोर कर दिया। तो इससे हम यही कंक्लूड कर सकते हैं चाणक्य की नीति है, kautilya है, वो Machiavelli से भी कहीं ज्यादा सुपीरियर है, इसीलिए हमको Machiavelli के साथ कंपेयर नहीं करना चाहिए। तो हम कंपेयर करते क्यों हैं? इसका एक ही रीजन है। अगर हम वेस्टर्न पॉलिटिक्स की बात करते हैं, इसके जितने भी वेस्टर्न थॉट है इनमें से Machiavelli का नाम सबसे पहले आती है, इसीलिए kautilya को Machiavelli के साथ ही कंपेयर करते हैं। अगर हम रियल में कंपेयर करते हैं तो वो क्या होते हैं, चाणक्य kautilya सबसे सुप्रीम माने जाते हैं। तो विद दिस हमारा kautilya का टॉपिक है कंप्लीट होता है।
होप सो कि आपको ये सेशन अच्छे लगे होंगे। अगर आपकी कोई क्वेरी है तो post your comment box and video अच्छी लगी तो please like and share with your friend. Thank you so much and have a nice day.